आचार संहिता लागू होने के बाद पिछले एक महीने के दौरान दिल्ली में बड़े पैमाने पर शराब, कैश, ड्रग्स और सोना-चांदी जब्त की गई है। तेरह अप्रैल तक करीब दो सौ छत्तीस करोड़ रुपए कीमत के ये आइटम जब्त किए गए हैं। दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव के दौरान जितनी राशि की शराब, ड्रग्स और कीमती सामान जब्त किए गए थे, वह इस बार से चवालीस प्रतिशत अधिक है। दिल्ली निर्वाचन आयोग ने चुनाव आयोग को जो रिपोर्ट दी है, उसके अनुसार तेरह अप्रैल तक दिल्ली में ग्यारह दशमलव अट्ठाईस करोड़ रुपए कैश जब्त किया गया है। अभी तक सड़सठ सौ छियालीस लीटर शराब जब्त की जा चुकी है। शराब की कीमत करीब एक दशमलव बयालीस करोड़ रुपए आंकी गई है। इसके अलावा दिल्ली पुलिस, नारकोटिक्स ब्यूरो, भारतीय तट रक्षक बल और डीआरसी ने मिलकर अब तक एक सौ नब्बे करोड़ रुपए की ड्रग्स जब्त की है। गोल्ड, सिल्वर और अन्य कीमती धातुएं जब्त करने के मामले में एक महीने में ही पिछले चुनाव का रिकॉर्ड टूट गया है। दो हज़ार उन्नीस लोकसभा चुनाव के दौरान जितने दिन तक आचार संहिता दिल्ली में लागू रही, उस दौरान बारह दशमलव चौरासी करोड़ रुपए की गोल्ड, सिल्वर समेत अन्य कीमती धातुएं जब्त की गई थी। लेकिन इस बार महज एक महीने में ही बत्तीस दशमलव तेईस करोड़ रुपए कीमत का गोल्ड, सिल्वर जब्त किया जा चुका है। मुख्य निर्वाचन अधिकारी कार्यालय के अफसरों का कहना है कि जो लोग बड़ी धनराशि ले जा रहे हैं, उन्हें बैंकों से मिलने वाली क्यूआर कोड की रसीद दिखानी होगी। धनराशि का सही मिलान न होने पर पैसे जब्त कर आयकर विभाग को सौंप दिए जाएंगे। अफसरों का कहना है कि जिस व्यक्ति से कैश बरामद हुआ है, वह इन पैसों पर बाद में भी क्लेम कर सकते हैं, लेकिन सबूत के तौर पर उनके पास एटीएम ट्रांजैक्शन, बैंक की रसीद या पासबुक एंट्री होनी चाहिए। लेकिन शराब मामले में ऐसा नहीं होता। शराब को एक जगह एकत्रित कर उसे नष्ट कर दिया जाता है। धन्यवाद। दर्पण कुमारी के साथ देखते रहिए IAAN TV.